सभी को नमस्कार मैं अभी अभी जब यहां पहुचा और यहां बैठ रहा था कुर्सी पर तो यहां के विवस्थापकों में से एक ने मुझे एक रिफ्रेशिंग टिशू दिया कि थोड़ा फ्रेश हो जाए अच्छा लगा पर यहां सामने लिखा हुआ है शायद यही लिखा हुआ है Transformational School Principles तो मैं उसकी तरफ देखके सोच रहा था कि हमारा education system यह tissue की तरह से क्यों नहीं काम करता है refreshing tissue की तरह से क्यों नहीं काम करता है ऐसा क्यों नहीं होता है कि हमें refresh होने के लिए fresh feel करने के लिए हमें tissue paper की जरूत पड़ रही है ऐसा क्यों नहीं होता कि हम किसी एक अच्छे educated आदमी से मिलें और मिलते ही हम refresh feel करने लगें वाह मज़ा आ गया यह शायद हमारे जमाने का सबसे बड़ा challenge है अगर हम इसको demistify कर दें तो सर इस conference से भी कुछ take home होगा और जितना हम education के नाम पे जो जो कर रहे हैं हम school चला रहे हैं हम mantra ले चला रहे हैं हम सरकार चला रहे हैं हम institutions चला रहे हैं हम publishing houses चला रहे हैं वो सब भी सफल हो जाएगा और अगर ऐसा नहीं होता है अगर नहीं कह रहा है मैं कहता हूं जब तक ऐसा नहीं होता है unfortunatelli ऐसा नहीं हो रहाए कोई gouIST हैं- hyvä कि किसी से रिफाष कर जगने लगे उसके पारिबारिक संसकार उसके अपने संसकार पर education अभी refreshing होने की guarantee नहीं है ये क्यों नहीं हो सकता कि ये लिखा हो, ये धर्म हो कि हमारे सामने वाले लगे मिलने वाले आदमी से जब हम मिलें तो उससे मिलने में अगर वो educated है तो refreshing ही होगा अगर education ये नहीं कर रही है तो फिर education कुछ नहीं कर रही है सिर्फ आपचारिक्ता कर रही है कुछ फाइल ने पूरी कर रही है और मैं बहुत जिम्मेदारी के साथ जैसा की मुझे बार बार कहा गया I definitely love to be called as education minister rather than the deputy chief minister and that's a subject that is very close to my heart and it's not issue of my heart or my choice it's indeed the need of the day we all of us have to look into education और एक चीज जो मैं देखता हूँ कि हमारे समय की शायद सबसे बड़ी गलती यही है कि हम education को उसकी जिम्मेदारी से मुख्ट करके रखे हुए है हमने शिक्षा मंत्राले तो बना नहीं वैसे बनाया नहीं है आप सब लोग आश्यरे चेकित होंगे सोचके आप में से बहुत लोग सोचते भी होंगे मैं आप भी सोचती होंगे आप शिक्षा मंत्राले में काम करती हैं शिक्षा विभाग में काम करती हैं कि हमारे देश में शिक्षा मंत्राले नहीं है सोचते हैं कभी HRD है सर यह एचाइडी शॉट फ़र्म में समझ में नहीं आता है इसको पूरा खोलना पड़ेगा Human Resource Development Ministry है हमारे हमारे हम एजूकेशन नहीं देते हैं हम अपने humans को resource के रूप में develop करते हैं और माफ कीजिएगा हमें से बहुत सारे लोग ऐसे बैठे होंगे है जिनको Human Resource शब्द से बहुत प्यार होगा पर थोड़ा सा सोचके और Human Resource पर बहुत सारी किताब में लिखी भी होंगी पढ़ी भी होंगी बहुत सारी research की होगी और हमारे Times of India Group में एक department भी होता है करके घर जाएंगे शाम को घर जाएंगे हमारी पत्नी हमारा बेटा अगर ये कह दे गलती से ये लिजे साब आ गया हमारे घर का resource कैसा लगेगा आईए resource जी बैठिये कैसा रहा दिन भर resourceful रहे की नहीं रहे जब हमें अपना अपना resource होना पसंद नहीं है जब हमें अपना human resource के रूप में अपने घर में पसंद किया जाना पसंद नहीं है तो हम कहे को लगे हुए है human resource development करने में थोड़ा से education दें education नहीं देंगे तो resource पैदा करेंगे और दुरभागे से उस resource को फिर कौन यूज करेगा you never know because resources do not decide कि उनका क्या उपयोग होना है resource is like a pen जो मनीशी सवधिया के हाथ में होगा तो education ministry के एक file sign करेगा जो एक पत्रकार के हाथ में होगा तो एक अच्छी या खराब report लिखेगा अगर किसी और के हाथ में होगा तो कुछ और लिखेगा resource is like a pen pen का भी एक cap एक resource है ये decide नहीं कर सकता कि मुझे इस cap पे लगना है इंसान इंसान है resource नहीं है हमेंसे किसी को भी resource होना पसंद नहीं है netbolt हमारी मर्जी के बिना हमें संतुष्टी दिये बिना हमारी उप्योगता सिद्ध हुए बिना कि हम उप्योगी है हमें उससे कम में हमारा degree के साथ जो हम netbolt की तरह fit कर दिये जाते हैं हमें पसंद नहीं है स्विकार नहीं, अपने बारे में, जब हम अपने बारे में इस स्विकार नहीं है, तो हम दूसरों के बारे में इतने सारे कारे के हम क्यूं चला रहे हैं, मेरा इस पूरे के पूरे एजुकेशन सिस्टम से यह बहुत बड़ा सवाल है, और जिसका मैं अंसर खोजने की कर रहा हूं। मैं गया रहा था कि एक बहुत बड़ी गल्ती हमारे समय से हो रही है, हमारे समय में हो रही है और वो यह है कि हम एजुकेशन की उप्योगिता को नहीं समझ रहे हैं, या मैं और थोड़ा ब्रॉड करके कहूं तो ये दुनिया और ये मुल्क, एजुकेशन की उप्योगिता तै करने को लेके बहुत ज़्यादा कन्फ्यूज है, बहुत कन्फ्यूज है, कभी हम कहते हैं कहीं कोई बला तक अचानक रियल इस्टेट बूम करने लगता है, तो बोले नहीं नहीं रियल इस्टेट, सिविल इंजिनियर्स की दिवांड है मार्केट में, सिविल इंजिनियर्स होने चाहिए, हम एजुकेशन से क्या चाहा रहे हैं, ये हमने तै निंग किया और हम पढ़ाने में लग हूँ हिंदुस्तान के बारे में, और ऐसा लगता है कि पूरे इंसानियत के बारे में ये बात यूनिवर्सल भी कही जा सकती है, कि मानव जाती ने अपने जिंदगी के सॉलुशन्स बहुत गलत जगों से ढूड़े हैं, किसी समय हम इनके सॉलुशन्स ढूंड रहे थे, हम ने को लाई ये वाले किताबें हैं, इनको पच्चिस बार पढ़ लेंगे, तो काम हो जाएगा, कल्यान हो जाएगा, उससे भी नहीं हुआ, फिर लगा कि इच्छा, यहां से नहीं हो रहा, कुछ लिडर्शिप ढूंड लेते हैं, लिडर्शिप से भी नहीं हुआ, वी है इस तो सॉलिशन्स, मेरा अपना मानना है, मैं गलत भी हो सकता हूँ, आप लोग बहुत एक्पिजेंस लोग हैं, आपने दुनिया पढ़ी देखी देखी है, मेरा अपना मानना है कि जब तक हम धर्मात्माओं की तरफ, किताबों की तरफ, किताबों में मैं कुछ विशेष किताबों की बात करना हूँ, जिनका 25 बार पढ़ा जाना, 40 बार पढ़ा जाना माने रखता है समाज में, उन किताबों की तरफ, या फिर नेता के रूप में विक्तियों की तरफ देखते रहेंगे, तब तक हम मूँग ही खाते रहेंगे, हमको education की तरफ देखना पड़ेग नहीं होने वाला सर जी हम जैसे लोग आभी जाएंगे सब के साथ आप सब के साथ मिलके कुछ थोड़ा बहुत पैचवर कर भी जाएंगे तो उसको नीचे से तोड़ने वाले बहुत हैं पूरा जमाना पूरा इतिहास रखा हुआ है तोड़ने के लिए education institutions हैं उनकी तरफ देखना पड़ेगा we have to look for towards education system कि यह अगर education system ठीक हो जाए तो जमाना ठीक हो जाएगा education system ठीक हो जाए education के schools हमारे ठीक से deliver करने लगें तो बहुत कुछ ठीक हो जाएगा यहां हमको अपने नजरें टिकानी पड़ेंगी हम अपने निगाहे टिकानी जोग हम से कहते हैं साब बहुत उम्मीद है आप लोगों से क्या उम्मीद है क्या उम्मीद पूरी करें सुबह सुबह जो लोग आ जाते हैं उनकी किसी की भांजी को गैस टीचर लगवाना होता है, किसी की बैट दिलवाना होता है, किसी होस्पिटल में, किसी का इंटर्वीव में सिफारिश करनी होती है, उन सब की उम्मीदें पूरी करें, या बहुत सारे लोग ढूट रहे हैं, किसा पानी ठीक हो जाया, बिजली ठीक हो जाया, स्कूल में एडमिशन और ठीक से मिलने लगें, सड़कें ठीक हो जाये, यह सब ठीक करें, क्या उम्मीद हैं, उम्मीदे मुझे लगता है, लोगों को जो हो, हम को खुद से यह से लिए लगता है, मुझे लगता है, मेरा काम है कि पांच साल में, अगर हम सब लोग मिलके समाज में यह भी सोचने लगें, कि जब भी देश की समस्याओं का समाधान निकलेगा, तो एजुकेशन इस्टूशन से निकलेगा, तो शायद हम इस डिसको, हमारा होना सफल हो ज कुपश्चन में जूजते हैं, पहला क्यों पढ़ाना और कैसे पढ़ाना है, दूसरा सवाल, क्यों पढ़ाना है का जवाब हमने नहीं ढूनडा ए हम कैसे पढ़ाना है जवाब ढूठ रहा है। innovative education, innovative methods of education, क्या है, खड़े हो के पढ़ाएंगे, की बैठ के पढ़ाएंगे, नाच के बढ़ाएंगे, की पिक्चर से पढ़ाएंगे, कैसे पढ़ाएंगे, यह सब innovative methods, क्यों पढ़ाना है पे चिंता नहीं की, और क्यों पढ़ाना है पे जब तक हम ठीक से solution नहीं निकालेंग से किसी दिन कहें bracket management प्ढ़ाना इए प्ड़ाना है 왹ुछ दिन के इउति पढ़ाना एंड के इस गार कर आ इस करण के प्राना इसमें बशन से कि ये घो पढ़ई किया क्यों पढ़ाना है का question हमने नहीं डूंडा मैं आपके सामने कहता हूं कि एक block है जिसका नाम education इसमें आप 20 साल का बच्चा एक input के रूप में डाल रहा है इसमें आप 20 साल का बच्चा इन्पुट के रूप में डाल रहा है scientific language में बात करते हैं आपको output के रूप में क्या चाहिए इस box के चारों तरफ में family बैठी हुई है, society बैठी हुई है, सरकार बैठी हुई है, सब बैठे हुए हम सब लोग बैठे हुए है institutions बैठे हुए, social workers बैठे हुए है इसके output के रूप में आपको क्या चाहिए, input के रूप में आपके पास में 20 साल का एक बच्चा जा रहा है, आप क्या चाहते हैं उस बच्चे से, कि 20 साल बाद जब वो इस बॉक्स से बाहर निकले, तो उसमें क्या हो, जब तक ये तै नहीं होगा, और इसको लेकर भेंकर confusion है, बहुत जबर्दस्त, जितना मैं पढ़ने की कोशिश करता हूं कि कुछ तै हुआ है, क्या उतना और confusion दिखता है मुझको, तो मेरा सबसे आगरा यही है, कि क्यूं पढ़ाना है, क्या हमारी सारी चिंता है, सारा गूगल मैटरियल, सारी लाइवरेडिज भरी पढ़ी हैं एजुकेशन सिस्टम से, कैसे पढ़ाना है के जवाब देने के लिए, स्किल्ड डवलप्मेंट करना है, पर बिना समझदारी के स्किल आएगा क्या, बिना समझदारी के स्किल आएगा तो वो कुछ भी करेगा, आप कंप्यूटर डवलप करके दे दीजे, वो घर में बैठके, पॉर्न वीडियो देखेगा, समझदारी कैसे आएए, हमने का वेलू एज्वकेशन, वेल्व एज्वकेशन मने, कुछ हमने अपने हिसाब से कुछ-खुछ कर दे, मैंने कहा, अभी पीछे, अरवीन जी ने, और हमने दिल्ली के, CM साब ने और हमने दिल्ली के 1000 सरकारी स्कूल के प्रिंसिपल के एक मीटिंग बुलाई और उन सब के सामने रिक्वेस्ट किया कि भाई दिल्ली में एजुकेशन सिस्टम को चेंज करना है आप लोग बहुत capable हैं आप लोग well trained हैं experienced हैं आप एक तरह से हमने उनके सामने एक challenge रखा कि अगर हम आप में से 100-500 स्कूल को चाटना चाहें ये कहने के लिए कि पहले एक साल में इन स्कूल में transformation शुरू हो गया जिसके हम बात कर रहे हैं transformation शुरू हो गया तो आप बताइए कि आपको सरकार से क्या चाहिए सरकार वो सब देने के लिए तयार है जो आपको चाहिए पर वेन वी से कि transformation शुरू हो गया तो एक साल बाद फिर आपको उस deliveries का हिस्सा कुछ देना पड़ेगा माने आप लंबा है लगेगा transformation एक दिन में नहीं होता है एक साल में नहीं होता है अगर आपको यहां से जैपूर जाना है तो आपकी स्पीड के हिसाब से आपको अगर 300 किलो मेटर जाना है तो समय लगेगा लेकिन आपको एक साल बाद पता होना चाहिए कि आप जैपूर की तरफ मोड़े है तो आप 300 KM मैं से 209 km रागें वन किलो मीटर मूर्स एक साल बाद आपको पता होना चाहिए कि उसको कुछ Benchmark सेट कर लेते हैं हमने दो Benchmark सेट कि हैं उनके सामने हमने कहा कि पहला Benchmark है आपका S.A.P. कि नहीं है अनपड से अनपड पैरेंट से विए आप पूछ के बता सकते हैं कि वो अपने बच्ची की स्कूलिंग से सैटिस्वाई है कि नहीं है आप रिक्षा चलाने वाले से पूछ लीजे ठेली चलाने वाले से मजदूरी से पूछ लीजे या बहुत पढ़ा है लिखा आदमी से पूछ लीजे उनको यह पता है वही उनको इंग्लिश नहीं आती होगी उनको एसेस्टी नहीं आती होगी उनको मैथ के सवाल हल करना नही तो यह पता है कि हमारा बच्चा इसकोल जा रहा है तो एजुकेशन अच्छी मिल रहा है कि नहीं मिल रहा है कुछ बढ़ी हाँ मिल रहा है कि नहीं मिल रहा है इस पर उसका सटिस्फेक्शन लेवल मीटर गेज किया जा सकता है एक तो हमने ये काम किया दूसरा मैंने कहा कि साब जरूत पड़ेगी तो दिल्ली में हम पूरे चेंज करेंगे हम नए स्कूल्स भी खोलेंगे हम शिक्षा का नया बोर्ड भी बनाएंगे हम नए पाठे क्रम भी लेकर साब नया शिक्षा मंतरी नया बोर्ड ये क्या हो गया सीवी एसी से टकराएगा क्या मेरे को कई सारे टीवी जर्लिश इंट्रिव्यू करने आ गए कि वो आप कह रहे हैं पहली वाली बात तो उनको समझ में सॉरी तो से अगर मीडिया वाले साथ ही बैठे हों पर आपकी सम कन्फिजन आदमी कन्फिजन फैलाएगा समझदार आदमी समझदारी फैलाता है तो आपने कन्फिजन फैलाए हुआ है तो खुब कन्फिजन फैलाया कि साब ये शिक्षा मंतरी नया बोर्ड लेके आएगा सीवी एसी से टकराएगा क्या बुराने राज्जों के बोर्ड क हालत हो जाएगी फलाने बोर्ष की तो ऐसी हालत एफिर कही राज्जों के बुड के वो छाप दिए उठा उठा के यह देखौने बोर्ष की यह हालत ए यह इंट्रव्व وج benefici अगया मैंने उनके सामने एक सवाल किया, कि साब ये बताईए, देश का कोई बोर्ड उठालाई है, मुझे दिल्ली का अपना कोई बोर्ड हो, इससे कोई प्रेम निया, I am not married to this idea, I am married to an idea, कि साब 20 साल education के बाद, और अगर बोर्ड की बात करें तो 12 साल, 15, 13 साल, 14 साल, 12, 13 साल के किस बोर्ड में खड़े होके हम अपने बच्चे को भेजें कि हमारे पास में गारिंटी हो कि वो बाहर निकलेगा और उसके बाद, whatever the situations में भी वो बलतकार नहीं करेगा, अगर हम ये गारिंटी नहीं दे सकते तो हमारे सारे बोर्ड बेकार है, हमारा बारे साल बेकार है, ज बहुत अच्छा हो रहा है, अपने बुलट पुलट जाएगा कुछ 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 हम कह देंगे transformation हो गया, अगर transformation करना है तो इसी दिशा में करना है कि 12 साल जो बच्चा हमको धाई साल का बच्चा कुछ नहीं आता हो, कहता है जी जो कहोगे मैं सीखने को तयार हूँ, जो कहो पलिदारी नहीं है, education system के leader होने के नाते, education system के driver होने के नाते, कि हम guarantee ले सके हैं कि हमारे पास ऐसा board होगा, ऐसा education system होगा, कि जो 25 साल का बच्चा 3 साल का हमें 12 साल दे रहा है अपनी जिंदगी के, सभसे महत्पून सभसे initial 12 साल दे रहा है, हम 15 साल बाद, 12 साल बाद जब वो बच्चा वहां से निकालेंगे हम गारंटी लेते हैं कि वह अपराधी नहीं बनेगा हम गारंटी लेते हैं कि उसके अंदर रेसिज्म नहीं होगा हम गारंटी लेते हैं कि उसके अंदर बलातकारी नहीं बचेगा हम गारंटी लेते हैं कि उसके अंदर पर्यावरन को नुकसा पहुचाने वाला आदमी नहीं बचेगा, whatever the conditions may be, तब पॉलिशन रुकेगा, तब education का purpose दे होगा, हम engineers चाहिए हमें, हमें doctors चाहिए हमें, managers चाहिए हमें, advocates चाहिए हमें, सब कुछ चाहिए, यह skill part है, पर समझदार चाहिए, समझदारी वाला part सारा missing है, समझदार engineer चाहिए, समझदार doctor चाहिए, समझदार doctor नहीं होगा, तो kidney आपकी निकाल के 4 लाख रुपे में बेश देगा, और बेची हैं, 20 साल वेश्ट कर दिए, अब वो जो doctor निकाल के बेच रहा है, हमारी गलती है, उसने तो जब धाई साल का आया था, किड्नी चोर बने नहीं आया था, हमने उसको doctor बना दिया, साथ साथ समझदारी देने का काम बंद कर दिया, यहां तक लाना पड़ेगा जी, और जब तक यहां तक नहीं लाएंगे, हमारे, मैंने कहा कि क्यूं का जवाब नहीं मिलेगा, और क्यूं का जवाब नहीं मिलेगा, तो हम कैसे के जवाब में उलजते रहेंगे, दुनिया में बहुत सारी नहीं तक्निक आती रहेंगे, कि हम उन तक्निकों का इस्तेमाल करके we can use and throw those techniques और फिर कहेंगे नहीं हो रहा नहीं हो रहा नहीं हो रहा नहीं होगा जब तक हम क्यों के जवाब में नहीं कहेंगे हमें समझदार इंसान चाहिए जो रोजी रोटी के लिए प्रॉफेशन भी हो जो समाज में भूमिका के लिए एक प्रॉफेशन भी चलाता हो कहां गलतियां हो रही है हम ध्यार नहीं देते हैं चोटी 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 चीजों की तरफ मैं चोटी चोटी से दो एक्जमपल आपके सामने रखने चाहता हूं एक मैं अपने बच्चे की बुक में देख रहा था मेरा बेटा है भी दस ग्यारे साल का उसकी फड़ा साल पहले उसकी बुक में देखा मैंने एक जेंटल्मेंड वर्ड आया बहुत कई साल हो गए पहले जेंटल्मेंड शब्द आया अब जेंटल्मेंड के ऊपर एक पिक् अब जेंटल्मेन तो सिखा दिया आपने इसके स्पेलिंग तो सिखा दी लेकिन एक बहुत बड़ा अपराध कर दिया अगर वो हमारे जैसे किसी एक्टिविस्ट का वेटा है, पत्रगार का वेटा है, किसान का वेटा है, तो उसको लगेगा है मेरे घर में तो गोई जेंटल जेंटलमें जेंटलमें तो रहते हैं जेसा persistent star उलए जीफ में लाको ने olmaz वर सरक्तिर डिरोज तो आपट भी नहीं का ये वहाला जैसे गर में उठोगे आप लुच पने लिए जाने लिगर में मैं किसी चीज की तरफ ध्यान दिलाना चाह रहा हूं क्या अपरात कर रहे हैं education के नाम पर हमें पता ही नी कि हम gentleman सिखाने के नाम पर एक picture pictorial education की कहीं से हमने copy paste मारा अपने education system में और हमने उसको एक मतला वह बच्चा मानने को तयार नहीं है कि मेरी की जिंदगी में मेरे घर में को gentleman है sense of being gentleman गायव हो गए उसकी जिंदगी से एक और में उधारन देता हूं बहुत सारे contradictions हैं इसलिए मैंने कहा कि education मेरा भी favorite subject है amongst all ministries and all subject of life हम लोग opposite words सिखाते हैं सिखाते हैं इस तरी का opposite बुरुष का opposite आकाश का opposite पुरुष आप लग तो सान्त हो गई ऐसा लग रहा Tower सुनने को लग रहे एसा तो नहीं है न तो सब को पता है मैं बता रहे इस त्री का पीरुष हम इस तरी का आकाश का आपोजिट हमने धर्ती सिखाया, धर्ती का आकाश सिखाया, दिन का रात सिखाया, रात का दिन सिखाया, यह सब क्या है, बहुत आराम से बैठ के सोची और बताईए कि यह सब एक दूसरे के आपोजिट हैं, या नेचर के एक्जिस्टेंस में यह सब एक दूसरे के complimentary है, एक दूसरे के complimentary है कि नहीं है, पर क्या हमने अपनी text books में किया, कि हमने बताया बच्चों को कि एक सब पूरक होता है, क्या हमने बताया कि इस्तरी और पूरस समाज में एक दूसरे के पूरक होते हैं, क्या हमने बताया कि दिन और रात जब हम अपोजिट वर्ड समधाने निकले बच्चाओं को और उसका नतीज़ा क्या है? आज हम देख रहे हैं, सब कुछ अपोजिट है कितने इस्तरी, कितने पुरुशों के अपोजिट में कितनी इस्तरी हैं, क्या है? यह सारे डिवेट चल रही है दुनिया भर में पुरकता में है प्रकृति ने एक दूसरे का पुरक होने के लिए बनाया है आप एडुकेशन में धाई साल के बच्चे को सिखाने तीन साल के बच्चे को चिखाने लगते हैं, पूरकता कुछ नहीं होता है, उर्पोजिट होता है. नहीं चलेगा, सरजी. वह और यहीं से सारा एसी का फोल्ड देखिये बॉस ka opposing ट सर्वेंट सर्वेंट का पोझस आप सीनियर का बजनियर यह यह सांप इसको पेरेडाम शिव्ट करके सोच चैए जुनियर और सीनियर इक दूसरे का पोझस cans कि एक दूसरे के कॉंप्लिमेंट हैं मैं जिस ओफिस में काम करता हूं मैं चीफ मिनिष्टर का जूनियर हूं I am I opposite to him I am complimenting him he is complimenting me हुआ है पुरी परिभाश्य बदल जाती है हमारा पूरे नजरिय वह मानों का एक दूसरे के साथ समधों का सोचने का दारा बदल जाता है और हम उन्हें उस पर क्या सिखा दिया opposite है रंक दूसरे क्या सिखाने चले थे एक opposite नाम की concept होती है, एक sense है, पर हमको पढ़ाने वालों को समझ में नहीं आएं कि opposite क्या होता है, हमने complimentary चीज़ों को opposite करके सिखा दिया काम चलाओ, चलो बेटा, सीख लो, रट लो, पास हो जाओ, पास वह तो हो गया आपके examination में, जिन्दगी वर फेलो गया, आपके मुझे से, वो टच करना पड़ेगा, मुझे फरक नहीं पड़ता है, आप CVSC नाम के बोर्ड में लाईए, SSC नाम के बोर्ड में लाईए, ABCD बोर्ड के लाईए, XYZ बोर्ड में लाका ये, मुझे तो अपने पाथे क्रम में ये चीज़ें चाहिएं कि मैं अगर धाई साल का अपना बेटा आपके हवाले कर रहा हूं, तो मुझे बारह साल बाद वो एक इनसान चाहिए जो इस सारी चीजों को समझता हो, आप कहां से गारंटी लेते हैं, मुझे फरक नी पड़ता है, आई रप्रेजेंट दोस पीपल हूँ आर लुकिंग फॉर इट, फ्रम यू, फ समार्ट वर्क नी किया, महनत, काम आई है, ऐसा नहीं है, मैं सब कुछ खारिज हो गया, सब कुछ बहुत बरबाद हो गया, ऐसा कोई डिप्रेशन में डालने नहीं आया हूं, लेकिन सब जैपूर जाना था और लखनो वाली बस में बैठ गया, समय तो कटी रहे, चली रहे हैं, तो पहले उस बस से उतरना पड़ेगा, पहले तो डिसाइड करना पड़ेगा वाली बस लखनो जा रहे हैं, फिर उस से उतरना पड़ेगा, फिर अगर दिल्ली सेंटर था तो दिल्ली तक लोटना पड़ेगा, फिर दिल्ली से जब जैपूर वाली बैठेएंगे, आई लव टार्गेट्स, आई लव डिलीवरीज, वो डिलीवरी क्या है आपकी एजुकेशन में, एक इंजीनियर जो बहुत बड़िया फैक्टरी चला लेता है, मुझे बताइए कि कितने इंजीनियर्स हैं, जिनको अपनी डिगरी के बल पर कॉन्फिडेंस है, और वो अपन एंप्लोयर को कह सकते हैं कि साब आपकी कंपनी में महिलाओं के साथ डिस्क्रिशन होता है, मैंने सुना था दो साल पहले आपके इहां पर एक बत्तमीजी हुई थी, मैं आपके एंजीनियर्स नहीं करूँगा, वाटेवर या पैकेज में बी, किस इंजीनियर में इतनी हिम पढ़ाते हो आप दो साल का, सारा का बाड़ा है, भाफ कीज़ेगा, अब हमको चिंतन करना है, टे करना है कि करना क्या है, मैं कोई बहुत फिर से कह रहा हूं कि जो कुछ अभी तक किया है उसकी बहुत सारी उपलब दिया है, उसी के वज़े से हम यहां बैठे हैं, उसी के मैंने कहा कि उसके लिए कवि हम किई भगवान से ढूंडते हैं, कभी हम किसी गरंथ में ढूंडते हैं, कभी हम किसी लीडर में ढूंडते हैं, सरजी वो तो класс रूंस में लेगा, Heinem एपनी पाथे पुस्तके क्याएं, हमें तैयार करनी पड़ेंगी, मैं जब चुनाव लड़ रहा था तो उससे पहले मैंने एलान किया and I believe in that, that's why I announced कि मुझे दोबारा शिक्षामंत्री बनने का मौका मिलेगा तो मैं दिल्ली के स्कूल में meditation की classes सुरू करा हूँगा फिर से मैं कहता हूँ कोई व्यक्तिगत ना ले आप मैं से बहुत सारे लोग बहुत सारे परमपराओं को फालो करने वाले होंगे मैं भी बहुत परमपराओं को फालो करता हूँ लेकिन जब मैंने जब ये हमारा एक्जाम पास हुआ मैंने seats वो हो गई डिकलेर हो गई और एजुकेशन मिनिस्टर बनना लगवकता है हो गया उसके बाद से लेके पिछले एक सुरू के एक महिने में बहुत लोग आए मेरे पास हर तरह के युनिफॉर्म वाले हर तरह के मेडिटिशन प्रेक्टिस वाले बहुत तरह के अटिहास हैं हम तीन साल से आपके चार स्कूलों में पढ़ा रहे हैं मैंने सबसे एक सवाल किया सब को प्रस्ताव दिया सवाल नहीं किया मैंने का साब मैं अपने 16 लाख बच्चे हैं हमरे पस एक हजार सरकारी स्कूल हैं कम से कम मैं गवर्मेंट स्कूल के बहाफ पर जादे बड़े क्लेम कर सकता हूं डिसाइड डिसाइडिंग फैक्टर में मैंने का मैं सब स्कूल के सारे क्लासरूम साब के लिए खोलने को तयार हूं पर मुझे मेडिटेशन की वो प्रेक्टिस चाहिए I won't allow any name of any group inside my classroom वैसे लिए आईए कोई मंत्र पूजा पाठ नहीं होगी उसके बाद जो बचेगा हूँ meditation है वो लेके आजाएए मैं आपको क्लासरूम स्कूल दूँगा जितना एक महीने में घेरा उसके बाद में एक बिन आए क्योंकि वहाँ problem ये है कि अगर आप हमारे गुरूजी के नाम नहीं लेने दोगे तो हम क्यों है अगर आप हमारी इस particular uniform में हमारे गुरूजी को नहीं आने दोगे तो हम क्यों है अगर ये वाली meditation इस परंपरा से सुरू नहीं करने दोगे तो हम तो मुश्किल हो जाएगा फिर हमारे नहीं हो सकती है। सब नहीं पढ़ते हैं पढ़ते हैं पीछे से वां जाई है देखे क्या है कि हमें कबीर को भी सऑइन्स के डिक में पढ़ाना पढ़ेगा alguma सूरी में पढ़ाना पढ़ेगा तब वह सअमंण ने को सूफिय अंदाज में पढ़ा सकें। सुफिज्म को, कभीर को हम विज्ञानिक अंदाज में पढ़ा सकें, यह हमारे सामने चैलेंज है, पर हम खुदी कभीर को विज्ञानिक रूप में नहीं समझ पाए, अरे, जो भी लिखा हो, मैं मतलब बहुत बड़िया इंटर्पटेटर नहीं हो इन सब चीजों पर, और मै निकल के चला गया, उसके अंदर कमिटमेंट था, उसके अंदर जील था, उसके अंदर नया एक्स्प्लोरेशन की पावर थी, उसने लंका को आग लगा दी, ऐसे खोज के देखो, ना क्या दिक्कत है, खुब पढ़ो, चालिस बार की हो, सौबर पढ़ो, सुबह से साम तक, पर आप आईटी के एक्जाम में पास होने के लिए अगर हनुमान चालिसा पढ़ते हो, तो फिर साइंस फेल है, फिर हमारी एजुकेशन साइंटिफिक नहीं है, तो ये कुछ चीजें हैं जो मैं चाहता हूं कि हम सब लोगों की बातचीत में आए, हम सब लोगों की चिंतन हो रहा है, हम सब लोग है, ये समाज का है, जनता का है, हमारा नहीं है, कॉंप्लिमेंटरी सोचना पड़ेगा, मैं अपने बच्चे के साथ गया मार्केट में, I'm not a best parent, मैं ऐसा क्लेम नहीं कर रहा, जो सारी बुराईयां जमाने में हैं, वो मेरे अंदर भी होंगी, मेरे ब तो मैंने पूचा बेटा, अगर भुट्टा खाना हो, तो कहां से लाना पड़ेगा, बुला जी, खेत से हमारे गाउं में जो खेत हैं, कितने दिन में जा सकते हैं, अभी की बात नहीं काफी परानी बात है, थोड़ा समय जादे हुआ करता था अपलब्द, जी नीउस में क बुट्टे वाले भाईया को पैसा क्यों देते हैं, बुट्टे की कीमत देते हैं, बुट्टे की कीमत देते हैं, बुट्टा जब गाउं जाते हैं तो कैसे मिलता है, बुट्टा वहां तो फिरी मिलता है, फिर मैंने बुट्टे कीमत कहां से आ गई, अब वो सोच में पड रहा, यह जो पैसा हम दे रहे हैं इसको पांच रुपए, हुआ घटना यह घटी थी कि वो पांच रुपए, शहीद दस रुपए मांग रहा था, उसने का यह तो बहुत जादा मांग रहे हैं, तब मैंने उसको यह explanation दिया, उस छोटे से बच्चे को मैं समझाने में के दिये हुए पांच पांच दस दस रुपए एक अठे हो सकें उसके पास और उसका परिवार चल सकें यह उसके लिए दे रहे हैं, बुट्टा तो अनुमोल है, बुट्टा तो प्रिकृतिन नहमें फ्री दिया हुए है, अगर यह हम समझा सकें उस छोटे से बच्चे को, मेरा अनुबव है कि समझाया जा सकता है, सहजता के साथ समझाया जा सकता है, तो मैंने का कि जब हम यहां से निकलें, तो इस कॉम्प्लिमेंटरी भाव के साथ निकलें कि यह जितना सब हमारे यहां जल रहा है, यह सब चल रहा है, यह सब समाज का है, समाज का बनाया हुए है समाज का दिया हुआ है पैसा भले ही हमने कमाया हूँ पैसा भले ही हमने खर्च किया हो लेकिन यह समाज के लिए काम कर रहे हैं उस समाज के लिए यहां से कुछ कुछ टेक होम लेके जा रहें कि निया रहें जा रहें, अस pension system में कुछ परवरतन करें की कोई दशा हम तेय करके जा रहें कि नहीं जा रहें या बहुत अच्छे अच्छे सिर्फ सुभै अच्छी इनगुरल speech के बाद और उससे भी अच्छे अच्छे भासवनों के बाद बैठके उसको दिल्ली में 1000 सरकारी स्कूलों में और बाकी प्राइवेट स्कूल में दिल्ली नगर निगम के और N-D-M-C के स्कूल में उसमें से कुछ सीख के उसको इंप्लिमेंट कर सकें इसके आउटपुट को ऐसी पिक्षा के साथ मैं आपके बीच में आया हूँ मुझे पूरी उम्मीद है कि यहां जो लोग बैठे हैं वो इस बात सारी चीजों को बहुत कंभीरता से लेते हुए education के क्यों को समाज को समझने समझाने में मदद करेंगे कैसे तो हर जमाना अपने हिसाब से तै करेगा बहुत बहुत धन्यवाद बहुत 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 है अप्लोग हो